चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation special day, MCQ day, news of the day and PYQs. आप मेरा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, aman sir wifistudy, थोड़ा आपको PDF और लिंक मिल सके और आप डेली बेसिस पे अगर पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट होगा। सिक्स ए एम पर डेली वीडियो आ जाती है। चलिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, हाल फिलहाल में world largest khadi national flag जो है डिस्प्ले किया गया लोंगेवाला इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर में, वो कौन सी लोकेशन में एग्जैक्टली डिस्ट्रिक्ट कौन सा जैसलमेर है, ठीक है। तो ये जो है किसके द्वारा प्रिपेयर किया गया है, Khadi and village industry commission के द्वारा। अभी आप सभी जानते हैं आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है, सेवेंटी फाइव ईयर ऑफ इंडिपेंडेंस, उसी के तहत जो है खादी फैब्रिक का दुनिया का सबसे बड़ा नेशनल फ्लैग बनाया गया है। जैसलमेर में इसे जो है दर्शाया भी गया, आप इमेज देख सकते हैं। देखिए इसके बारे में जान लेते हैं कि इसका मेजरमेंट क्या है। तो ये जो नेशनल फ्लैग है दो सौ पच्चीस मीटर लॉन्ग है, डेढ़ सौ फीट वाइड है और इसका वेट अराउंड चौदह सौ के जी है और उनचास डेज इसे लगे हैं। सत्तर खादी आर्टिशंस ने इस फ्लैग को मिलके बनाया है, जो कि बहुत ज़्यादा हिस्टोरिक ओकेजन है भारत के लिए। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, देखिए कौन सा पेमेंट बैंक है जिसने जो लार्जेस्ट और fastest growing UPI beneficiary bank बना है इंडिया का, तो ये पेटीएम पेमेंट बैंक लिमिटेड बना है। तो अगर देखा जाए कि रिसीवर के रूप में जो है nine two six point one seven million transaction इन्होंने किए हैं पेटीएम पेमेंट बैंक ने, इस वजह से ये लार्जेस्ट यूपीआई बेनिफिशियरी बने हैं। उसके अलावा देखा जाए तो एसबीआई ने टॉप किया है इस लिस्ट में कि उन्होंने एज अ सेंडर टॉप किया है। दिसंबर तक अगर देखा जाए तो एज अ सेंडर एसबीआई है और रिसीवर के रूप में पेटीएम पेमेंट है और ओवरऑल जो है पेटीएम पेमेंट है, ठीक है। और सेकंड में भी ओवरऑल भी देखा जाए तो एसबीआई है, तो दोनों ही फर्स्ट और सेकंड की लिस्ट में है। और ये इस वजह से भी पॉसिबल हो पाया कि जो पूरे पेमेंट्स हुए हैं यूपीआई से लास्ट ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी में जो हुए थे, last to last year nine six four point nine five million के बेनिफिशियरी थे, उस और जो इस बार है ये क्रॉस कितना कर चुका है, मतलब डबल से भी ज़्यादा हो गया है, ठीक है। Two five zero seven point four seven million beneficiary transaction हुई हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है, जिससे जो कंपनी इसको भी बहुत फ़ायदा हुआ। आप देख सकते हैं एक सौ चालीस मिलियन का जो है रिवेन्यू जो है निकला है, ठीक है। अगर ये देखा जाए कि यूपीआई ट्रांजैक्शन का अप्रूवल पे आउट में सबसे आगे कौन रहा था, तो स्टैंडर्ड एंड चार्टर्ड बैंक जो है सबसे आगे रहा था। चलिए देखिए एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हाल फिलहाल में मोदी जी ने डिलीवर किया स्पेशल एड्रेस कहाँ पे, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में। ये पूरा वर्चुअल रहा था, एक तरीके से ऑनलाइन हुआ था। तो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो है स्पेशल एड्रेस किया गया world economic forum Davos agenda में। तो ये पाँच दिन का ऑनलाइन डेवोस एजेंडा जो है अब स्टार्ट हो चुका है, जिसमें बहुत सारे लीडर्स आए हैं स्टेट और गवर्नमेंट्स के। Example prime minister of Japan, जो प्रेसिडेंट ऑफ यूरोपियन कमीशन है, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ ऑस्ट्रेलिया, ये सब आए हैं। तो मतलब कह सकते हैं कि अभी मीटिंग अब जस्ट स्टार्ट ही हुई है, इसमें और कौन सी स्टेटमेंट आएंगी वो हम आपका ज़रूर कवर करेंगे। देखिए बहुत महत्वपूर्ण सवाल, कौन सा ऐसा देश है जिसकी एम्बेसी ढाका में और उन्होंने डोनेट किए हैं 9.6 million doses of Pfizer COVID 19 to Bangladesh? तो ये यूएसए है, तो यूएसए की एम्बेसी ने ये जो है डोनेट किया है 9.6 million doses of Pfizer COVID 19 की। एक तरीके से यूएसए का कमिटमेंट है कि वो ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पे जो है पूरी दुनिया को 2022 तक सभी वैक्सीन प्रोवाइड कराना चाहते हैं जितना पॉसिबल हो सके फिजर वैक्सीन, ठीक है। और उसके अलावा इन्होंने 7000 हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स जो है उनको ट्रेनिंग भी प्रोवाइड की है सो that की वैक्सीन जो दी गई है उनको यूटिलाइज़ किया जा सके। अगर ऑल ओवर टिल डेट देखा जाए तो 121 मिलियन कोविड रिलेटेड जो है डॉलर में ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पे जो हेल्प यूएसए ने दी है सभी देशों को यूएसएड के थ्रू और बाकी अन्य प्रोसेस से। तो इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। चलिए देखिए महत्वपूर्ण सवाल, कौन से फर्स्ट इंडियन है जो कि मैन सिंगल टाइटल टूर्नामेंट जीते हैं अपने डिबेट में? पहली बार ये आए हैं इस टूर्नामेंट में और जीते भी हैं मैन सिंगल टाइटल, तो लक्ष्य सेन है। आप देख सकते हो यहाँ पे इमेज। ये सरप्राइजिंग था कि लक्ष्य सेन जो है ये इवेंट जीते। देखिए दो जो है सक्सेस इस बार ही देखने को मिली है अभी फिलहाल में, तो लक्ष्य सेन की मैन सिंगल टाइटल में और पेयर है, ठीक है, जो स्वास्तिक राज हैं और चिराग शेट्टी, इनका डबल लिफ्ट जो डबल्स है उसमें उन्होंने जो है इंडियन ओपन टाइटल लिफ्ट किया है, जो कि अभी न्यू दिल्ली में इवेंट चल रहा है, मैंने पहले स्टार्टिंग में बताया था। तो लक्ष्य सेन जो है उनके द्वारा एक सिंगापुर के जो प्लेयर है, फेमस प्लेयर थे, उनको हराया गया। तो लक्ष्य सेन ने जो है फर्स्ट ये इनका 500 टाइटल है वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन टूर में, तो इम्पोर्टेंट है। इससे पहले ये ब्रॉन्ज जीते थे 2021 वर्ल्ड चैंपियनशिप में और ये हारे किससे थे? श्रीकांत से हारे थे सेमीफाइनल में। अगर देखा जाए डबल्स वाला तो जो पेयर डबल का जो जीते हैं उन्होंने किन्हें हराया? फ्रेंच के एक कंबाइंड प्लेयर हैं, ठीक है, फैबिन डलरू और विलियम वेलकर को। चलिए देखिए एक और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कौन सा देश है जिसने एक साल कंप्लीट किया है COVID nineteen vaccine? Of course we, ठीक है, हमने इंडिया ने कवर किया। इसमें दो क्वेश्चन बन सकते हैं, मैं दोनों कवर करा देता हूँ। पहले मैं आपको डिटेल बताता हूँ कि कब स्टार्ट किया था हमने। देखिए हमने जो इस पूरी स्कीम को, वैक्सीनेशन स्कीम को रोल आउट किया था, वैक्सीनेशन ड्राइव को 16 जनवरी को रोल आउट किया था। उसके बाद सबसे पहले 2 फरवरी से जो है जितने भी वैक्सीनेशन फ्रंटलाइन वर्कर थे हेल्थ केयर, उन सभी को वैक्सीनेट किया गया। उसके बाद 1 अप्रैल तक जो है 45 की एज तक के लोगों को वैक्सीनेट किया गया, उस फिर उसको एक्सपेंड करने एक्सपेंड किया गया। 18 से ऊपर जितने भी हैं उन सभी को 1 मई से लगना स्टार्ट हुए। तो अब हम देख सकते हैं कि हमारे एक साल पूरे हो चुके हैं। और अब ये भी इम्पोर्टेंट है कि हमारा जो सेकंड नेक्स्ट फेज जो है कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन का वो भी स्टार्ट हो चुका है 3 जनवरी से, जिसमें अब हम टारगेट कर रहे हैं 15 से 18 साल के एज ग्रुप के जितने भी एडोलसेंट हैं उन सभी को। तो अभी जो नरेंद्र मोदी जी हैं उन्होंने भी ये एक सराहना करी कि सबका प्रयास से जो है भारत एक रिप्रेजेंटेटिव बना है कोविड नाइन्टीन रिकवरी में, जिसका रिकवरी रेट 94.51% का है। This is a huge recovery rate. एक और इसी से रिलेटेड इनिशिएटिव किया गया, वो ये किया गया, सवाल के हिसाब से मैं बताता हूँ आपको, कौन से मिनिस्टर है जिन्होंने रिलीज़ किया है commemorative postal stamp to mark the one year of vaccination programme. तो definitely Mansukh Mandaviya ji health minister हैं, उनके द्वारा किया गया। ये आपको बस इतना पता होना चाहिए कि जो फर्स्ट एनिवर्सरी हमारी हुई है इसकी, ठीक है, वैक्सीनेशन की कोविड नाइन्टीन, उसमें जो है एक पोस्टल स्टैम्प कोविड नाइन्टीन के ऊपर जो है लॉन्च की गई है। और ये कुछ स्टेटमेंट है हेल्थ मिनिस्टर की, ये हिस्टोरिक ओकेजन है जिस पर इस पोस्टल स्टैम्प को लॉन्च किया जा रहा है, जो कि रोल आउट किया गया था 16 जनवरी 2021 में, और अब 3 जनवरी से सेकेंड फेज भी इसका ला चुके हैं हम। चलिए देख, स्कूल एजुकेशन लिटरेसी डिपार्टमेंट ने आइकॉनिक वीक स्टार्ट किया है 17 जनवरी से, और 17 जनवरी से कब तक रहने वाला, 21 जनवरी तक रहेगा, ठीक है। ये भी सेम आज़ादी का अमृत महोत्सव पे जो है department of school education and literacy के द्वारा सेलिब्रेट किया जा रहा है आइकॉनिक वीक। इसका मेन पहले मैं ऑब्जेक्टिव बताता हूँ। ऑब्जेक्टिव ये है कि जितने भी पेरेंट्स और टीचर्स हैं उन सभी को अवेयर कराना कि टेक्नोलॉजी की कितनी महत्वता है अगर देखा जाए बच्चों की लाइफ में, और हमें वो इम्पार्ट करनी चाहिए स्कूल लाइफ से ही। डिपार्टमेंट जो है ऑर्गेनाइज कर रहा है पूरा एक वेबिनार जो कि इंक्लूसिव एजुकेशन कोलैबोरेट इसमें किसके साथ किया जा रहा है, अटल इनोवेशन मिशन के साथ किया जा रहा है, और ये वर्चुअल और फिजिकल मोड दोनों फॉर्म में होने वाला है। इसमें सारे senior officer ministry of education के और जो पेरेंट्स हैं ये सब स्टेक होल्डर्स इतने भी सब पार्टिसिपेट करें वर्चुअल और फिजिकल मोड में। चलिए, कथक मास्ट्रो बहुत फेमस नाम था पंडित बिरजू महाराज, इनकी मृत्यु कौन से एज में हुई है, तो 83 की एज में। प्रसिद्ध नाम रहा चुका। प्रसिद्ध किस वजह से, पहली बात तो ये लेजेंडरी कथक डांसर रह चुके हैं पंडित बिरजू महाराज, हार्ट अटैक की वजह से इनकी मृत्यु हुई। ये जो है पद्म विभूषण जो हमारे भारत का सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, ये भी जीते हुए हैं, ठीक है। इनका जन्म जो है बृजमोहन नाथ मिश्रा जी का जन्म 4 फरवरी 1937 में हुआ था। एक कथक डांसर फैमिली ही थी, उसी में इनका जन्म हुआ था। और देखिए इससे पहले एक हाल फिलहाल में न्यूज हुई थी कि इनके जो नेफ्यू और डिस्पल थे, जो इनके शिष्य थे, ठीक है, मनु शुक्ला, उनकी भी मृत्यु हुई थी। उसके बाद जस्ट इनकी भी मृत्यु हुई हार्ट अटैक की वजह से। और साथ के साथ एक सिंगर, पोएट और पेंटर भी रह चुके हैं। बहुत फेमस व्यक्ति थे ये भी, एमिनेंट थिएटर पर्सनैलिटी, ठीक है। सौली मित्रा, इनका भी निधन हुआ किस एज में, तो 73 की एज में। इंपॉर्टेंट है ये व्यक्ति, ठीक है। रिनोन्ड बंगाली थिएटर से संबंधित पर्सनैलिटी थी, इनका निधन कोलकाता में हुआ। 73 की इनकी एज रही। ये एक्टर, डायरेक्टर, प्ले राइट, ये सब कुछ रही साउथ कोलकाता से। और इनको कुछ ऐसे अवार्ड मिले हैं जो सराहनीय आंसर है, जैसे अगर पूछा है तो संगीत ना, नाटक अकेडमी 2003 में, पद्मश्री 2009 में, बांगा, ठीक है, विभूषण 2012 में। और इनका अच्छा फैन जो है फैन बेस रहा है इनकी परफॉर्मेंस की वजह से, क्योंकि ये एक्टर भी थी तो इन्होंने द्रौपदी का रोल भी प्ले किया था और उसके अलावा सीता का रोल भी प्ले किया था और अभी इनका मृत्यु है तो क्वेश्चन आ सकता है। देखिए महत्वपूर्ण सवाल, Dhaka international film festival start हुआ ढाका में। अब मैंने इसके बारे में शुरुआत में बताया था लेकिन कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं थी क्योंकि अभी ये स्टार्ट हुआ तो ट्वेंटियथ ये इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल हो रहा है, पूरा डिटेल जानते हैं। इस पूरे फिल्म फेस्टिवल में फीचर की जाएंगी, ठीक है, 125 फुल लेंथ फिल्म्स और 96 शॉर्ट्स जो कि इंडिपेंडेंट फिल्म्स होंगी, जो सभी जगह से आने वाली है, सभी कंट्री से जितने भी पार्टिसिपेंट है। इसमें बांग्लादेश की तरफ से 18 फुल लेंथ फीचर्स फिल्म होंगी, 22 शॉर्ट्स होंगे, इंडिपेंडेंट फिल्म्स होंगी। तो इंपॉर्टेंट है ये 9 दिन का इनॉग्रेशन जो है ढाका इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का, ये बांग्लादेश के नेशनल म्यूजियम में होने वाला है, हो स्टार्ट हो चुका है। Foreign minister doctor A K Abdul Momen जो है ये चीफ गेस्ट है इस पूरी सेरेमनी के। रेनबो फिल्म फेसिलिट जो है सोसाइटी इसे फैसिलिटेट करती है, इसे ऑर्गेनाइज करती है 1992 से और अभी इतने वर्षों तक ये चलता आ रहा है। क्विक पॉइंट देखिएगा, कौन सी देश ने अपना वॉरशिप डॉक किया है मुंबई में, तो जर्मनी ने। दूसरा, ठीक है, सुकवन दुखवन डैम जो है ये वर्ल्ड हेरिटेज इरिगेशन प्रोजेक्ट घोषित किया गया, कहाँ पे है, यूपी में। इंडिया ने फाइनेंशियल असिस्टेंस 900 यूएसडी की मिलियन की दी है, ठीक है, to overcome the forex crisis Sri Lanka को। आप सभी जानते हैं अभी क्राइसिस हो रहे थे श्रीलंका में। क्वेश्चन देखिए आप, पहला जो मैंने आपको पूछा था उसका आंसर जो है हर्षद आनंद ने सही दिया है, ठीक है। फर्स्ट रिसर्च स्टेशन अंटार्कटिका में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा बनाया गया था, दक्षिण गंगोत्री। और देखिए आज का सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है कि निम्नलिखित में से किसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, डिटेल फॉर्म में बताइएगा कमेंट बॉक्स पे। और आप मेरा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, aman sir wifistudy, थोड़ा आपको PDF और लिंक मिल सकें। अगर आप रेगुलर पढ़ेंगे तो आपको बेनिफिट होगा। सिक्स ए एम पर आपको टेलीग्राम चैनल पे ये वीडियो अवेलेबल हो जाती है और रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन अवेलेबल है दोस्तों। साथ के साथ आप कोर्सेज भी ज्वाइन करें। देखिए अगर आप एक लाइव कोर्स ज्वाइन करते हैं लाइव अमन कोड को यूज़ करके तो आपको बेनिफिट दो होते हैं। पहला, आपको सभी टीचर सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे, दूसरा आपको इसी कोड से सारे डिस्काउंट मिल जाएंगे, आपको एक ही कोड में सब कुछ अवेलेबल होने वाला है। तो लाइव अमन कोड यूज़ करिए, किसी भी एग्जाम का कोई भी सब्सक्रिप्शन इस कोड को यूज़ करके पूरे फुल बेनिफिट्स के साथ ले सकते हैं। सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.